नमस्कार और जय हिंद दोस्तों, मैं आदित्य मोहन ठाकुर इस AMT classes पर आपका स्वागत करता हूं। यहां पर हम बेसिक हिंदी पढ़ना लिखना सीखते हैं। आज की वीडियो में क्या होगा, ये जो व्हाइट बोर्ड पे अभी लिखा है इन शब्दों को मैं पढ़ने वाला हूं। ये एक ही मात्रा के शब्द हैं, एक ही मात्रा के छोटे छोटे शब्द मैं पहले लिखवा चुका हूं। ये एक ही मात्रा के वाक्यों का अभ्यास है। तो इन शब्दों को मैं पहले पढ़ूंगा, उसके बाद कुछ शब्दों को आपको बोलूंगा, जो छोटे छोटे शब्द हैं उनको बोलूंगा। तो पहले इसको अच्छे से देखें कि पढ़े कैसे इसे, फिर जो शब्दों को बोलूंगा उनको लिखने का अभ्यास करें। उनके बाद जो भी चीजें इस व्हाइट बोर्ड पर लिखी हुई है ये चीज आपको मैं लिख के दिखाऊंगा एक एक शब्द। तो आशा है आपको हिंदी पढ़ना लिखना आ रहा होगा। ये एक ही मात्रा का वीडियो है और आपको ये वीडियोस पसंद भी आ रही होंगी। तो जो भी आपका रिस्पॉन्स है कमेंट बॉक्स में बताइए। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिए। और आप लोगों के बहुत सारे क्वेरीज आए हैं, बहुत सारे सवाल आए हैं कि इन चीज़ों को कैसे करें, उनके लिए भी मैं वीडियोस लगातार लाता रहूंगा इस चैनल पर। और यदि आप शुरू से इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो मेरे आसान है चैनल से जुड़ सकते हैं, जहां पर 200 प्लस वीडियोज हैं। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। पहले पढ़ते हैं, फिर कुछ शब्द बोलूंगा मैं और उसके बाद आपको इन सभी शब्दों को लिख कर दिखाऊंगा। अब जैसे इससे पहले की चीजें मैं आप लोगों को करा चुका हूं पहले, जैसे आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर होंगे तो आपको पता होगा कि अ आ, बिल्कुल अ आ से लिखना पढ़ना मैंने सिखाया है अपनी 45 वीडियो में अभी तक। टोटल 50वीं वीडियो है ये हमारे चैनल की। तो चलिए अब मैं इनको पढ़ के सुनाता हूं। यदि आपको हिंदी पढ़ना लिखना सीखना है तो पुरानी वीडियोज जाके जरूर देखिए। आपको पुरानी वीडियोज जाके देखनी चाहिए। बहुत लोग सवाल पूछते हैं कि सर आप ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, ये कैसे होगा, तो सभी के जवाब मेरी पुरानी वीडियोज में है। जब जिस चीज की मात्रा के बारे में मैं कराता हूँ तो उस चीज के बारे में बताता भी हूँ। जैसे अभी इस वीडियो के बारे में मैं आपको बता रहा हूं, तो इसीलिए कहता हूं पुरानी वीडियो जाके जरूर देखिए, वहां पर उन चीजों को मैं ज्यादा बेहतर से बता पाता हूं जब जिस मात्रा के बारे में बात करता हूं। बाद में पर्टिकुलर एक व्यक्ति को मैं नहीं जवाब दे सकता, लिख भी नहीं पाता हूं मैं इतना, और मेरे पास इतना टाइम भी नहीं होता है। तो चलिए आज की वीडियो में हम पहले इसे पढ़ते हैं। र मे श रमेश, व रमेश व मीरा मीरा, भाई ई भाई, ब ही न बहिन, भाई बहिन। अब ये बहन भी होता है, अगर ही की मात्रा नहीं होता तो ब ह न बहन होता, वो बहन होता है, पर हमारे यहाँ बहिन बोला जाता है। भाई बहिन थे। रिपीट, रमेश व मीरा भाई बहन थे। यदि आपको पुरानी वीडियोस अभ्यास कर चुके हैं और आप लिखना चाहते हैं तो इसके साथ साथ आप लिखते चलें, ओके, और देखिए कि कितना आपने सही किया कितना गलत। वे एक साथ साथ खेलते पढ़ते थे। वे एक साथ खेलते पढ़ते थे। वे किसके लिए है? रमेश और मीरा के लिए। वो दोनों कौन है? भाई बहन है, ओके। अ न वर अनवर, तथा तथा अनवर तथा रमेश रमेश, अनवर तथा रमेश गहरे गहरे मित्र मित्र थे। अनवर तथा रमेश गहरे मित्र थे।
वे एक ही, अब किसकी बात है वे में, वे में कौन से दो लोग हैं? अनवर और रमेश। ऊपर कौन थे? वे, रमेश और मीरा थी ऊपर। ओके, तो जिनके बारे में जानकारी दी जाती है उन्हीं के लिए सर्वनाम शब्दों का उपयोग किया जाता है। ये मैं आपको जब व्याकरण कराऊंगा हिंदी तब समझाऊंगा। वे एक ही कक्षा के छात्र थे। कौन दोनों? अनवर और रमेश एक ही कक्षा के छात्र थे, मीरा और रमेश नहीं, उनकी बात हमने पहले की थी। सा व न, सावन का, सावन का महीना, महीना था, सावन का महीना था। महल, महल किनारे, किनारे, महल किनारे, मेला, मेला लगा, लगा था, महल किनारे मेला लगा था। मेरी वीडियोस के जितनी भी बाकी वीडियोस के लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बहुत लोगों को पता नहीं होता डिस्क्रिप्शन क्या होता है। इस वीडियो के नीचे आपको ब्लू कलर के लिंक मिलेंगे, वहां पर जाएंगे तो आप पुरानी वीडियोस पे चले जाएंगे जिस मात्रा को आपको सीखना हो। तो नीचे डिस्क्रिप्शन पढ़ लीजिए कि उसमें आपको कौन सी वीडियो देखनी है, क्या देखनी है, शुरू से वीडियोस देखनी है, सबके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। महल किनारे मेला लगा था। रमेश, मीरा व अनवर मेला देखने गए। रमेश, मीरा व अनवर मेला देखने गए। मीरा की सहेली आरती भी मिल गई। मतलब वहां पर क्या हुआ, मीरा की सहेली थी एक आरती, वो भी वहीं मिल गई। मेले में एक सर्कस भी था। मेले में एक सर्कस भी था। अभी जो शब्द लिखे गए हैं उसमें मात्राओं को देखा जाता है कि हम जिन जिन मात्राओं को कर चुके हैं उन्हीं मात्राओं से रिलेटेड वर्ड होने चाहिए, इसलिए थोड़ी स्टोरी ज्यादा अच्छी नहीं बन पाती है। धीरे धीरे जब सभी मात्राएं हो जाएंगी तो स्टोरी भी उनके साथ अच्छी आएंगी। मेले में एक सर्कस भी था। भालू काले व बड़े बड़े, भालू काले व बड़े बड़े जूते पहनकर आया। शेर जोर, अब ये क्या है? जोर है, जोर। जोर में क्या होता है? ओ की मात्रा है। ओ की मात्रा की वीडियो में आगे लाने वाला हूं। शेर जोर से दहाड़ रहा था। ये क्या है हमारा? द है। आगे वीडियो में ये गलती होगी तो ये पहले ठीक कर लें। क्या है? दहाड़ रहा था। जल्दी लिखते हुए ये गलती हो गई, ध्यान रखना, दहाड़। शेर जोर से दहाड़ रहा था। आगे लिखते टाइम भी ये गलत होगा। हाथी भी अपने करतब दिखा रहा था। हाथी भी अपने करतब दिखा रहा था। रमेश ने हलवाई की दुकान से पेठे व जलेबी खरीदी। रमेश ने हलवाई की दुकान से पेठे व जलेबी खरीदी। मीरा ने केले खरीदे। मीरा ने क्या खरीदा? केले खरीदे। तो एक बार इन सभी चीजों को मैंने पढ़ लिया, बार बार देख लिया, अब मैं इसको पढ़ना भी सीख गया। बहुत लोग बोलते हैं जल्दी जल्दी कैसे पढ़ सकते हैं, तो जल्दी जल्दी पढ़ने के लिए आपको पहले से उन चीजों को आना जरूरी है। जिन चीजों को हम पहले से ही जानते हैं उन्हीं चीजों को हम जल्दी जल्दी पढ़ सकते हैं, जल्दी जल्दी बोल सकते हैं। जैसे आप लोग इतने सारे लोग हैं, मुझे नहीं पता कि किसका नाम क्या है, तो क्या मैं सभी के नाम जल्दी जल्दी बोल सकता हूँ? नहीं। जब तक रिपीट नहीं होंगे, आप 30 दिन 40 दिन मेरे पास आएंगे, बार बार मैं आपसे मिलूंगा, तब आप सभी के नाम मैं देखकर ही बोल दूंगा, ये रमेश है, ये सुरेश है, ये अमन है, ये चमन है, ये राहुल है, ये कमल है। लेकिन जब तक मैं आपको जानूंगा नहीं, आपके नामों का पता नहीं होगा, तो मैं कैसे कह दूंगा ये कमल है। तो क्या होता है, जब तक हम चीजों को पढ़ेंगे नहीं, जानेंगे नहीं, बार बार उन पर मेहनत नहीं करेंगे, तब तक वो चीजें हमें जल्दी जल्दी नहीं कर सकते। तो यदि आप हिंदी पढ़ना लिखना सीखना चाहते हैं तो हिंदी से जुड़ी हुई चीजों से जुड़ जाइए, न्यूज़पेपर से जुड़ जाइए, एक बुक लाकर पढ़ने की कोशिश कीजिए, छोटी छोटी बुकें लाइए स्टेशनरी पे जाके। तो चलिए अब मैं एक बार इसको जल्दी जल्दी पढ़ देता हूं, ताकि जो सुनकर लिखने वाले हैं उनको अच्छे से अभ्यास हो सके इस चीज का, और लिखने वालों के लिए तो बाद में मैं लिखवा ही रहा हूं। रमेश व मीरा भाई बहन थे, वे एक साथ खेलते पढ़ते थे। अनवर तथा रमेश गहरे मित्र थे, वे एक ही कक्षा के छात्र थे। सावन का महीना था, महल किनारे मेला लगा था। रमेश, मीरा व अनवर मेला देखने गए। मीरा की सहेली आरती भी मिल गई। मेले में एक सर्कस भी था। भालू काले व बड़े बड़े जूते पहनकर आया। शेर जोर से दहाड़ रहा था। हाथी भी अपने करतब दिखा रहा था। रमेश ने हलवाई की दुकान से पेठे व जलेबी खरीदी। मीरा ने केले खरीदे। अब ये चीजें रटवा चुका हूं, अब जब इसको लिखवाऊंगा तो देखो आपको कितनी आसानी रहेगी। बाकी वीडियो में मैंने ऐसा नहीं करा था, इस वीडियो में ऐसा करा है, तो देखिए लिखते टाइम आपको कितनी आसानी रहेगी। और ये गलत लिखा हुआ आपको दिखेगा दहाड़। अब कुछ शब्दों को मैं बोल देता हूं, उन शब्दों को भी आप ध्यान से सुने। एक मिनट लगेगा मुझे शब्द बोलने में, तो अच्छे से सुन लें। केक, नेक, टेक, झेल, भेल, बेल, ये सारी ए के मात्रा के शब्द हैं। मेला, शेर, भेड़, तेल, जेल, मेज, चचेरा, सपेरा, बसेरा, ठठेरा, अकेली, रमेश, मुकेश, सुरेश, हवेली, सहेली, सुखदेव, सहदेव। ये सारे शब्द मैंने पिछली वीडियो में लिखवाए भी थे, दोबारा से आप लोगों को बोल दिया ताकि लिख लें और पुरानी चीज रिवाइज हो सके। तो इन सभी को चीजों को देखने के बाद इसके बाद आप लोगों को क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है यदि आपको वीडियो समझ में आई है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और वीडियो को शेयर भी करना है उन लोगों से जिनको हिंदी पढ़ना लिखना सीखना है। अब वीडियो के अगले पार्ट में हम क्या करेंगे, जो भी शब्द मैंने अभी तक पढ़वाए हैं, जो भी शब्द आपको पढ़ के दिखाए हैं, उन शब्दों को हम लिखने का अभ्यास करेंगे। तो रमेश व मीरा भाई बहन थे, बहन है बहन नहीं। देखिए रमेश व मीरा भाई बहन जब एक साथ होते हैं तो उनके साथ इस तरह लिखा जाता है। देख लीजिए, सबसे पहले हमें देखना जरूरी है, चीज़ों को सीखना जरूरी है। आप पहली बार सीख रहे होंगे, जैसे भाई बहन होते हैं, माता पिता, पति पत्नी, तो उनको एक साथ लिखा जाता है, तो ऐसे लिखा जाता है रमेश व मीरा भाई बहन, बहन है बहन नहीं। रमेश व मीरा भाई बहन थे। वे एक साथ खेलते पढ़ते थे। वे एक साथ खेलते खेलते, अब खेलते पढ़ते एक साथ है तो उसको भी ऐसे लिखेंगे, खेलते पढ़ते थे। वे एक साथ खेलते पढ़ते थे। अनवर तथा रमेश गहरे मित्र थे। अनवर तथा रमेश गहरे मित्र थे। अनवर तथा रमेश गहरे मित्र थे। वे एक ही कक्षा के छात्र थे। वे एक ही कक्षा के छात्र थे। एक बार रिपीट कर लेते हैं। रमेश व मीरा भाई बहन थे। वे एक साथ खेलते पढ़ते थे। अनवर तथा रमेश गहरे मित्र थे। वे एक ही कक्षा के छात्र थे। अच्छे से सुने, अच्छे से समझे। मेरा लक्ष्य आपको हिंदी पढ़ना लिखना सिखाना है। इसी तरह से अभ्यास करते रहें। सावन का महीना था। सावन का महीना था। सावन का महीना था। महल किनारे मेला लगा था। महल किनारे मेला लगा था। महल किनारे मेला लगा था। रमेश, मीरा व अनवर मेला देखने गए। रमेश, मीरा व अनवर मेला देखने गए। इसी तरह के और शब्द आप अपने खुद से भी बनाइए। जब तक खुद से नहीं बनाएंगे, ये तो मैं आपको अभ्यास करा रहा हूं कि देखिए कैसे कैसे मैं लिख रहा हूं, शब्दों की पकड़ बना रहा हूं। इसी तरह आप अपने शब्द भी बनाइए। मीरा की सहेली आरती भी मिल गई। मीरा की सहेली आरती भी मिल गई। मीरा की सहेली आरती भी मिल गई। मेले में एक सर्कस भी था। मेले में एक सर्कस भी था। मेले में एक सर्कस भी था। भालू काले वे बड़े बड़े जूते पहनकर आया। भालू काले व बड़े बड़े भी, जब दो शब्द एक ही साथ लिखा जाता है तो उस पर भी ऐसा ही निशान आता है। बड़े बड़े जूते पहनकर आया। भालू काले व बड़े बड़े जूते पहनकर आया। शेर जोर से दहाड़ रहा था। दहाड़, जोर, जल्दी देखिए। शेर जोर से दहाड़ रहा था। दहाड़, र है ये र, और यहाँ जौ में ओ की मात्रा है, जो मैंने आपको नहीं कराया, अभी ए की मात्रा के शब्द हैं। तो अच्छे से आप सीखते रहें, नए नए शब्द आते रहेंगे, नई नई चीजें सीखते रहेंगे। यदि आप पहली बार चीजों को देख रहे हैं तो आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, पर पुरानी वीडियो जाके देखेंगे तो सभी चीजें क्लियर होती रहेगी। जो भी दिक्कतें आ रही है यही चीजें मैं दोबारा कराऊंगा एक बार एडवांस लेवल पर, तब आपको सभी चीजें अच्छे से समझ में आएंगी। हाथी भी अपने करतब दिखा रहा था। हाथी भी अपने करतब दिखा रहा था। हाथी भी अपने करतब दिखा रहा था। रमेश ने हलवाई की दुकान से पेठे व जलेबी खरीदी।
रमेश ने हलवाई, ह ल वा ई, हलवाई, हलवाई है, हलवाई नहीं है, ब नहीं है, हलवाई। रमेश ने हलवाई की दुकान से, हलवाई की दुकान से पेठे, पेठे, पेठे व जलेबी खरीदी, खरीदी, खरीदी। इसमें जितने भी शब्द है ना, ये शब्द पहले ही आ चुके हैं। ज्यादातर शब्द महल हो गया आपका, रमेश, मीरा, अनवर, सावन, रमेश, मीरा, अनवर, ये सारे शब्द मैं पहले ही करा चुका हूं। आरती, ये छोटे छोटे शब्द मैं आपको पहले ही करा चुका हूं शब्दों के अभ्यास में। इसीलिए पुराने वीडियोस को देखने के लिए मैं कहता हूं, यदि आप हिंदी सीखना चाहते हैं तो पुराने वीडियोज शुरू से देखते हुए आए, सभी वीडियोज देखिए, आपको सभी वीडियोज मेरे चैनल पर मिल जाएंगी। मीरा ने केले खरीदे, मीरा ने केले खरीदे, मीरा ने केले खरीदे। तो यहां तक ये हमारा पूरा हो गया आज का अभ्यास।